हर हर महादेव दोस्तों, उमीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं वारवनसी यात्रा के बारे में कि आप वारवनसी कैसे आ सकते हैं वारवनसी घुमने के लिए बेश समय कौन सा होता है वारवनसी में रहने और खाने की क्या वेवस्थाएं हैं और बावा विस्वनात के दर्सन के बाद बनारस में वो कौन-कौन सी जगहें हैं जिसको आप एक्स्प्लोर कर सकते हैं और साथी साथ आपको आंतों बताने वाला हूँ कि इस यात्रा में आपका पर परसन कितना खर्चा आने वाला है तो इस परकार की हरे को वो जानकारी आपको देने वाले हैं जिससे आपकी यात्रा और भी अच्छा और मंगल में हो जाने वाला है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आज का हमारा ये ट्रिप प्लान टूडे वान नाइट का होने वाला है और मैं उसी हिसाब से पर परसन का खर्चा पताने वाला हूँ तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए कॉमें हर हर महादेव लिख दीजिएगा और चैनल पर पहली वारा हैं तो चैनल सस्राइब कर दीजिएगा तो चलिए आज की वीडियो का हम सुभारा महादेव तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि बनारस कैसे पहुचा जाए तो बनारस आप 3 तरीके से पहुँच सकते हैं पहला सरक मार्ग दूसरा rail mark तीसरा हवाई मार्ग सरक मार्ग के अगर बात करें तो बनारस का वारानसी केंट रेलवेटेशन के ज़स सामने ही है बनारस का बस्टेंड और बनारस में यहाँ पर जैसे इंडिया के बड़े सहरे हो गया कोलकाता, दिल्ली, मुंबई, कानपूर, लखनो यहाँ से डिरेक्ट आपको बस मिल जाएगा तो आप डिरेक्ट बस से बनारस आ सकते हैं वह दूसरा बात करें रेल मार्की तो बनारस में चार रेलवेटेशन है जैसे पहला वारानसी का कैंट रेलवेटेशन दूसरा है मरवाडी, जिसका नाम भी बदल दिया गया बनारस कर दिया गया तो आप कन्फूर्ज मत हुईएगा और तीसरा है वारानसी का सिटी रेलवेटेशन और चौता है कासी रेलवेटेशन बहुत लोग कन्फूर्ज हुई जा रहे हैं वारानसी का कैन्ट रेलवेशन या फिर बनारस रेलवेशन तो यहां आ सकते हैं वहीं अगर बात करें हवाई मारकी तो बनारस में अपना खुद का इंटरनेशनल हवाई अड़ा भी है जहां पर बड़े बड़े देशों से या फिर अपने इंडिया के बड़े सीटी हो गया दिली मुंबई कुलकत्ता आगरा यहां से ड्रेक्ट आपको फ्लाइट मिल जाएगी तो आप यहां पर आ सकते हैं वहीं एयरपोर्ट से बात करें बनारस सीटी की डिस्टेंस तो लभ पचीस से एठास किलुमेटर की है तो आप वहां से शेरिंग बड़े असानी से वार्नसी केंट रेशन आ जाईएगा और वहीं से आप चले जाएए शेरिंग आटो लेकर के बनारस के दिल कह जाने वाला सकते हैं और यहांगा इस प्रकार से बनारस आसकते हैं हम बनारस पहुंच चुके हैं और आप बारी आता है एस्टे लेने का इस्टे लेने के लिए आप हो सकते हैं बनारस का दिल कहे जाने वाला गोदोलिया जी हां गोदोलिया एक मात्र ऐसा जगह है जहां से आपको बाव विस्वनात का मंदिर भी पास पढ़ने वाला है वहां पर रहने के लिए आपको बहुत सारे होटल्स धरमसाला डॉरमेटरी ह होटल्स सब देखने को मिल जाएगा वहीं से आपको पास परेगा बनारस का विस्व परसिद गंगा आरती जहां होता है दसा सुमेद घाट वह भी वहां से आपको पास पढ़ने वाला हैं तो आप मेक्शियूर करें कि आपको बनारस के गोदोलिया में आकर आकर के एस्टे को मिल जागा ताज होटल भी आपको वहीं पर देखने को मिलेगा तो आप वहां जाके रह सकते हैं तो चलिए अब हम बात करते हैं कि आप यहां पर कितने प्रकार से रह सकते हैं और यहां का रेंट कितना होने वाला है सबसे पहले हम बात करते हैं धरमसाला की तो धरमसाला वाला है तो आप इस परकार से यहां पर एश्टे ले सकते हैं तो चलिए अपने बनारस पहुंच चुके हैं और बनारस पर रहने के लिए अपनको जगा भी मिल चुका है अब बारी आता है खाना खाने की क्योंकि जब तक हमारे अंदा एनर्जी नहीं होगा तो हम जगों को explore कैसे करेंगे जी हां अगर आप बनारस आ रहे हैं तो बनारस में खाना खाने इसे मामले में निश्चिन्त हो जाएं क्योंकि यहां पर आपको खाने का भिराइटी मिलने वाला है भाई सब यहां पर खाने का इतना भिराइटी है कि आप बनारसी खाने का फैन हो जाओगे यहां पर आप 50 रुपे से लेकर के 500 से लेकर 1000 तक ही थाली खा सकते हो खाने का टेस्ट एक नमर होने वाला है और हाँ अगर आप बनारस आ रहे हैं तो बनारस के एस्टीड फूड को आप मिस मत करिएगा क्योंकि बनारस जाना जाता है अपने एस्टीड फूड के लिए और अगर आपका बजट कम है तो आप यहां पर फ्री में भी खाना खा सकते हो वो मैं स्किन पर उसका डिटिटेल से दे दुँगा और उसका टाइमिग है यह वो भी आपको मेंशन कर दूगा ताकि आप उस टाइमिंग की एकىर्डिंग जाकर आप खाना खा सकते हो खाना खिलाता है अनपूर्णा ट्रस्ट के द्वारा जो की कासी विसुनात मंदिर के समीप ही है वहाँ पर आप जाके खाना खा सकते हो तो चलिए अब हम बात कर लेते कि बनारस वीच करने के लिए बेश समय कौन सा होने वाला है तो आप बनारस आ सकते हो अक्टूबर से लेकर के मार्च तक क्योंकि उस समय ज्यादा धूप नहीं होता है क्योंकि बनारस में गर्मी बहुत जादा पड़ता है तो आप गर्मी में तो बिल्कुल घूमने पाओगे यहाँ आपका टेंपरेचर 45 तक पहुँझाता है तो चलिए अब हम बात करते हैं कि आप बनारस को किस प्रकार से एक्स्प्लोर कर सकते हैं अगर हम डेवन की बात करें तो अपने देन की सुरुआत बनारस में होने वाली असी घाट पे सुभाय बनारस की आरती से कर सकते हैं जी हाँ, सुभा पांच बजे होती है ये सुभाय बनारस की आरती आप उस टैम जाएए वहाँ पर आरती अटेंड करिए आप वहाँ पर बनारस की बहुत ही खूबसुरत तनराइज को देख पाएंगे और साथी साथ वहाँ पर जो कुछ कुछ कल्चरल प्रोग्राम होता ह तो आप उसका ब्यानंद ले सकते हैं और उसके बाद आप तुरह से घाट वाक करिए आपको काफी सुकून के अनभूती होगा देन उसके बाद आप जा सकते हैं बोट राइड करके दससमेद घाट पर जहां पर आप असनान ध्यान करिए और हाँ बोट वाले भईया आपक जली के माध्यम से भी जा सकते हैं या फिर चाहे तो आप जो नया कोड़ोर बनाए उसके माध्यम से आप जा सकते हैं तो आप जो मनिकन का वाला मनिकन का घाट है उसके जश्ट बगल में है गंगा दोर आप उसके तुरू आप अंदर जा सकते हैं और दसन कर सकते हैं मंदि जा सकता है तो आप वहाँ दर्शन जरूर करिएगा वहाँ दर्शन नहीं करते हैं तो आपकी यात्रा अधूरी मानी जाएगी ते बाद आप जा सकते हैं बनारस के दुर्गा कुणिष्टित दुर्गा माता मंदिर में आप उनको एक्स्प्लोर करना मत भूलिएगा वहाँ करना मत भूलिएगा क्योंकि बहुत प्राचीर मंदीर उस मंदिर के जश्ट बघल में ही है मानस मंदेर घियर तुलसी मानस मंदीर वहाँ पर आप देख पाएंगे कि पूरे दिवार पर 19 के मनदर के पूड़या को वहाँ पर वर्नन किया गया है तो तो आप प्राशों उसके बाद आप जा सकते हैं BANARAS के BHU, U heeft BhU India University, उसके अंदर है Bau Vishnath का मंदर जिससे नाम से नाम से जानते हैं और उसे विर्ला मंदर के नाम से भी जानते हैं तो आप जा करके वहाँ पे एक्स्प्लोड करिए और इतनी करते करते आप का साम हो जाएगा तो आजाई दसता समय घाट पे वाफस, वहाँ पर कुछ तुरा से घाट वाग करिए, घाट को एक्सप्लोर करिए, उसके बाद आप अटेन कर सकते हैं, गंगा आरती में, गंगा आरती आप दू तरीके से टेन कर सकते हैं, एक तो बोट में बैठ करके सामने गंगा जी में, और एक तो घाट पे बैठ करके आप अटेन कर सकते हैं, और हाँ थुरा पहले जाईए गाट पे, क्योंकि बहुँ जादा भीर हो जाता है गंगा आरती में, तो आप पहले जाएंगे, तो आप थुरा सापको पहले सीट मिल जाएगा आगे, तो उनको एक्स्प्लोर करिए, फिर थुरा सा घाट पे आराम से बैठी है, लेमन टी, वेवन टी से था पीजे घाट का, और उसके बाद आप चले जाएए अपने रूम पे, तो आराम आराम करिए, अपने यातरा की दूसरे दिन, आप चाहे तो फिर से सुबह सुबह जाएए गंगा असनन करिए, उसके आप जा सकते हैं, बनारत से महज 14 किलोमेटर के दूर पे है सारनाथ, जहां पर मातमा बुद्ध ने पहला उपदेश दिया था, आप वहां पर जा करके, मातमा बुद्ध से जरेटर, जो भी साक्ष है, आप उनको दर्शन कर पाएंगे, वहां उसको एक्स्प्लोर कर पाए भाव से 3 घंटे के समय लगेगा, ता आप उसको एक्स्प्लोर कर लीजिए, पर उसके बाद आप आजाइए, अपने बनारत सिटी आजाइए, उसके बाद आप जा सकते हैं, रामानगर का किला, जी हा, बनारत के गंगा पार, रामनगर का किला है, आप वहां जाईए, वहा को बहुत फेमस लस्टी है, चलिए, अब रामा का किला भी घूमलिए उसके बाद आज यह फिर सेशी सीटी में, उसके बाद आब बनारस की गलीों को एक्सप्लोर करिए, बनारस के जो गल्चर है, उसको देखिए, और उसके बाद जो बनारस की जो लोकल फूड है, उसको तो काफी अच्छा लगेगा इस परकार से अपने डे 1-2 की planning कर सकते हैं और उसके बाद आपके पास समय है तो फिर से गंगा आटी में return हो जाइए और उसके बातने होने यह पने अपने गंटबी के लिए वहां से फिर से वाप रवाना हो सकते हैं तो चलिए, अब हम मेर मुद्दे पर आते हैं, बजट कितना आएगा, यनि कि टूड़े वन नाइट का जो एक्स्प्लोड करेंगे, इतना घूमेंगे फिरेंगे, उसमें खर्चा कितना आएगा, तो आपका ट्रांस्पोर्टेशन में महज 500 रुपे खर्चाने वाला है, तो चलिए, हम मिलते हैं आपसे ऐसे ही कुछ मैजदार और अन्य प्लेस पे, तब तक लिए, बाई-बाई, हरार महादेव